हेलो बच्चों, नमस्कार। आइए बच्चों शुरू करते हैं ट्वेल्थ चैप्टर के आगे की कहानी, ठीक है। चलिए, हाँ जी, तो 12.1 का एक क्वेश्चन रह गया था, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ये और देख लो बच्चों। The wheel of a car of diameter 80 centimetre each, कह रहा भाई किसी कार के हर व्हील का डायमीटर 80 सेंटीमीटर है। हाँ जी, डायमीटर ऑफ व्हील 80 सेंटीमीटर, पहिए का व्यास, रेडियस ऑफ व्हील, तो रेडियस ऑफ व्हील क्या होगा बच्चों, 80 अपॉन 2 कैंसिल 40 सेंटीमीटर, पहिए की त्रिज्या, ठीक है। अब क्या बोला उसने, हम्म, कह रहा how many revolution complete by each wheel in ten, in 10 minutes. कह रहा है कि 10 मिनट में पहिया कितने चक्कर लगाएगा अगर उसकी स्पीड 66 किलोमीटर पर आवर है तो। ठीक है जी। Now speed of car, car की स्पीड कितनी है, 66 किलोमीटर पर आवर। कार की चाल, कार की चाल 66 किलोमीटर प्रति घंटा। इसके बाद आता है कार की चाल होगी 66 किलोमीटर प्रति घंटा। इसके बाद आता है अगर कार की चाल है 66 किलोमीटर प्रति घंटा तो इसका मतलब मीटर में कितना होगा, स्पीड ऑफ कार। हाँ भाई, 66 को अगर मैं 1000 से मल्टीप्लाई कर दूं तो मीटर पर आवर हो जाएगा, यानी कि 66,000 मीटर पर आवर। यानी अगर मैं इस 66,000 को 100 से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या होगा, सेंटीमीटर पर आवर हो जाएगा, मतलब कि 66 और ये डबल जीरो सेंटीमीटर पर आवर। ठीक है, यानी कार की स्पीड जो है वो छह लाख, यानी कि छियासठ लाख, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी 66 लाख सेंटीमीटर पर आवर। ठीक है भाई, 66 लाख सेंटीमीटर पर आवर, यानी एक आवर में, ठीक है, एक आवर में 66,000 सेंटीमीटर चल रहे हैं। मतलब car, car covers, car covers distance in 60 minutes in 1 hour, या 1 आवर लिख लो, 1 आवर, तो कितना बच्चों, 66 लाख सेंटीमीटर। ठीक है भाई, एक घंटे में एक घंटे में कार द्वारा तय दूरी, कार द्वारा तय दूरी, ठीक है। उसके बाद क्या मैं इसको लिख सकता हूं, car covers distance in 60 minutes. अरे भाई एक, एक आवर भी तो 60 क्या होता है, 60 मिनट होता है। एक आवर में कितने मिनट होते हैं, 60 आवर। एक घंटे में कार द्वारा तय दूरी, एक घंटे में, एक घंटे में कार द्वारा तय दूरी, ठीक है, यानी 60 मिनट में कार द्वारा तय दूरी इतना। अच्छा बच्चों जब 60 मिनट का हो गया तो 60 को मैं 6 गुने में 10 लिख सकता हूं, बिल्कुल। तो मुझे तो 10 मिनट का आंसर चाहिए ना, तो 6 यहां मल्टीप्लाई कर रहा हूं, उस तरफ जाके क्या करेगा, डिवाइड। तो हम निकालेंगे क्या भाई, 10 मिनट में, 10 मिनट में तय दूरी, ठीक है, car covers, car covers distance in 10 minutes, distance in 10 minutes. हाँ जी, तो कितना हो जाएगा, 66 लाख अपॉन में 10, क्योंकि ये 10, सॉरी 10 नहीं 6, 10 नहीं 6, क्यों, क्योंकि 6 इंटू 10 है तो 10 मीटर, 10 मिनट का तो हमें निकालना ही है, 10 मिनट का तो हमें निकालना ही है, तो 6 मल्टीप्लाई कर रहा हूं, उधर जाके डिवाइड कटेगा 1 1 0 0 0 0, यानी कि 11 लाख सेंटीमीटर। तो बच्चों कार ने 10 मिनट में कितना डिस्टेंस कवर किया, कार ने 10 मिनट में 11 लाख सेंटीमीटर कवर किया। Now, now the number of revolution by wheel, ठीक है, पहिए द्वारा लगाए गए चक्कर, लगाए गए चक्कर, ठीक है, तो क्या है भाई, टोटल डिस्टेंस, कुल दूरी बटे में, बटे में perimeter of wheel, perimeter of wheel, perimeter of wheel, ठीक है, पहिए की परिधि, पहिए की परिधि। अब एक बात बताओ भाई, हमने टोटल डिस्टेंस निकाल दिया, लेकिन क्या पहिए की परिधि निकाली? जी नहीं। क्यों निकालेंगे पहिए की परिधि? अरे देखो ना बच्चों, अगर मान लीजिए आपके पास ये, ये टायर है, आप इधर से शुरू कर रहे हो, तो देखो ऐसे मुड़े ये यहां पर आए और ऐसे मुड़े यहां पर आए, तो मतलब क्या हुआ, कितना डिस्टेंस कवर किया इसने भाई, इस पूरे का मतलब जाके घूम के वापस उसी पोजीशन में आना क्या कहलाएगा भाई, जाके उसी पोजीशन में आना क्या कहलाएगा भाई, आपका परिधि कहलाएगा, सरकमफ्रेंस कहलाएगा। मतलब यहाँ पे पेरीमीटर नहीं, सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस, ठीक है। तो बस now the circumference of wheel, circumference of wheel, ठीक है, पहिए की परिधि, पहिए की परिधि, तो कितना होता है? टू पाई आर, और टू ये रहा, पाई है बाईस बटा सात, आर है फोर्टी, ठीक है, इसको ऐसे छोड़ दो इतने सेंटीमीटर। नाउ हाँ भाई, तो इसमें अब ये निकालना है हमें, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन निकालना है। हाँ भाई, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन, ठीक है, मतलब पहिए की, पहिए द्वारा लगाया गया चक्कर। तो टोटल डिस्टेंस कितना भाई? टोटल डिस्टेंस है ग्यारह लाख सेंटीमीटर, ठीक है, और ये कितना है? दो गुने में बाईस बटा सात गुने में चालीस, जीरो जीरो कट गया, सात पलट के ऊपर ग्यारह डबल जीरो चार, तो दो गुने में बाईस गुने में चार और सात पलट के ऊपर, ठीक है, बाईस से काटेंगे ग्यारह को एक जीरो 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 और ग्यारह से काटा दो, ठीक है, दो से काटेंगे तो पाँच जीरो जीरो, दो से काटेंगे ढाई हजार, चार से काटेंगे तो छः दो पाँच गुने में सात, और सात पंजे पैंतीस का रह गया तीन, सात दो नहीं चौदह और तीन सत्रह, एक सात छः बयालीस और एक तैतालीस। तो बच्चों एक टायर चार हजार तीन सौ पिछहत्तर चक्कर लगाएगा। कितना चक्कर लगाएगा? चार हजार तीन सौ पिछहत्तर चक्कर लगाएगा। फटाफट नोट कर लो इसे, इसे फटाफट नोट करो। चलिए बच्चों ये मैं मिटा रहा हूं, ठीक है।
हाँ जी बच्चों, तो अब देखेंगे, अब नए टॉपिक की तरफ बढ़ रहे हैं हम। देखो बच्चों, आपने सीखा कि भाई सर्कल का रेडियस होता है, सर्कल का डायमीटर होता है, सर्कल का पेरीमीटर वो सरकमफ्रेंस होता है, सर्कल का एरिया होता है, ठीक है। तो ये सब देखा आपने, लेकिन अब एक बात ध्यान से देखो। अब मान लीजिए भाई, अब जैसे मैं कहता हूँ कि भाई आप सर्कल है, ठीक है, आप पिज्जा मान के चलो, ठीक है। अब अगर सर ऐसी चीजें याद मत दिलाया करो, मूड खराब हो जाता है, लेकिन कोई बात नहीं भाई, जब जिस दिन कोरोना खत्म हो जाएगा उस दिन के बाद मूड क्या खराब करना, फिर तो जाके खाना है, है ना। तो चलिए भाई, ये हो गया सेंटर। अब पिज्जा जो स्लाइस निकलता है, पिज्जा का स्लाइस कुछ ऐसा निकलता है बच्चों, निकलता है कि नहीं? ये पिज्जा होता है और इसमें से ऐसे करके स्लाइस निकल जाता है। तो जिस पे भी इसे काटा गया है उस पर कोई ना कोई एंगल तो बन रहा होगा ना, तो उस एंगल को हमने ले लिया थीटा। अब सेंटर से लेकर सरकमफ्रेंस तक काटा गया, तो ये दोनों कौन होंगे? रेडियस। तो अब आपसे पूछा गया कि इसका एरिया निकालो, ये पूरा एरिया निकालो, तो इसके एरिया का फॉर्मूला क्या होगा? तो देखो, ये छोटा हिस्सा इसे बोलते हैं माइनर सेक्टर, ये बड़ा हिस्सा इसे बोलते हैं मेजर सेक्टर। हिंदी में दीर्घ, दीर्घ त्रिज्या खंड, और इसे लघु वृत्त, लघु त्रिज्या खंड। ठीक है भाई, कोई परेशानी? ठीक है, ये हो गया। अब बात आती है कि एरिया ऑफ सेक्टर निकालना है, एरिया ऑफ सेक्टर, ठीक है, एरिया ऑफ सेक्टर या अगर एरिया ऑफ माइनर सेक्टर ये निकालना हो, माइनर सेक्टर, तो कैसे निकालोगे? लघु त्रिज्या खंड, लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल तो इसका फॉर्मूला होता है बच्चों थीटा बटा 360। क्यों लेंगे थीटा बटा 360? क्योंकि भाई पूरा सर्कल थोड़ी लिया हमने, सर्कल में से कुछ एंगल का हिस्सा काटा है। अब पूरा सर्कल होता है 360 का और उसमें से जितना हमने काटा है उतना एंगल हम ले लेंगे, ठीक है। अब आपको पता ही हम निकाल क्या रहे एरिया, और ये एरिया किसमें से कट के निकल रहा है? सर्कल में से, और सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और वही आ जाए जब area of major sector, area of major sector, ठीक है, दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। तो बच्चों ध्यान रखना, अगर पहले से ही दिया तब तो ये वाला फॉर्मूला लगाएँगे, अगर दिया हुआ ये और निकालना है भाई ये वाला फॉर्मूला, तो ये क्या होगा? 360 माइनस थीटा। क्या होगा? 360 माइनस थीटा। तो ऊपर लिखोगे 360 माइनस थीटा अपॉन में 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. क्या फॉर्मूला होता है? 360 माइनस थीटा, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों, तो ये हो गया माइनर सेक्टर फॉर्मूला, ये हो गया मेजर सेक्टर फॉर्मूला, ठीक। चलिए अब आता है सेगमेंट। मान लीजिए आपके पास ये सर्कल हो गया और आपने कोई कॉर्ड खींची, सर्कल को दो हिस्से में बांट दिया भाई ये। अच्छा एक, अरे सॉरी सॉरी सॉरी, इसमें एक फॉर्मूला और रह गया बच्चों। एक बात बताओ, ये हो गया माइनर सेक्टर, ये हो गया मेजर सेक्टर। अब एक होता है यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ, भाई यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ, ये एल, ये लेंथ, भाई ये भी तो कट के निकल गया ना भाई, पूरा का पूरा जो सरकमफ्रेंस है जब हम इसको काट के निकालेंगे तो ये हिस्सा भी तो कट के क्या हो गया, बाहर निकल गया। तो इसको बोलेंगे हम क्या भाई, length of arc, length of arc, चाप की लंबाई, ये निकालना होगा हमें, ठीक है। और इसका फॉर्मूला होता है थीटा बटा 360। क्यों? क्योंकि जितने एंगल पे काट के निकाल रहे हैं। और क्या होगा, टू पाई आर. क्यों? क्योंकि हमने किसमें से काट के निकाला इसे, सरकमफ्रेंस में से। किसमें से काट के निकाला है, सरकमफ्रेंस में से, इसलिए टू पाई आर, ठीक है। फिर ये भी है, ये सर्कल, सर्कल को मान लो किसी सेक्टर ने काट दिया, तो सेक्टर सॉरी किसी कॉर्ड ने काट दिया, तो जो छोटा हिस्सा होगा उसे कहेंगे माइनर सेगमेंट, लघु वृत्त खंड, और ये बड़े वाले को कहेंगे मेजर सेगमेंट, दीर्घ वृत्त खंड, ठीक है भाई। अच्छा अब बात आती है तो आपसे पूछ लेंगे भाई कि माइनर सेगमेंट का एरिया निकालो या मेजर सेगमेंट का एरिया निकालो, एरिया निकालने के लिए बोल देंगे। तो कैसे, उससे पहले आपको एक चीज दी गई होगी, इसमें एक ट्रायंगल दिया गया होगा, ये नाम दे दिया ओ, ये नाम दे दिया ए, ये नाम दे दिया बी और ये नाम दे दिया मान लो यहाँ पे सी। ठीक है, अब आपसे बोला गया कि भाई माइनर सेगमेंट का एरिया निकालो, लघु वृत्तखंड का एरिया निकालो। तो बच्चों दो तरीके हैं, एक फॉर्मूले वाला तरीका और एक अपना जुगाड़ू लाल तरीका, देसी तरीका। लेकिन फॉर्मूले वाला तरीका जो है ना वो बच्चों एनसीईआरटी में गिवन नहीं है, तो मैं कहूँगा कि भाई आप जुगाड़ू लाल वाला तरीका जो हम अभी सीखेंगे, ठीक है, लेकिन वो बिल्कुल परफेक्ट होगा और है ना आंसर ओरिएंटेड होगा, तो हमें वो करना है, ठीक। तो इस वजह से फॉर्मूले वाला काम सिर्फ हम एक नंबर वाले में करेंगे, जबकि एक नंबर के अलावा अगर कोई भी बड़ा क्वेश्चन आता है, कोई भी लेंथी क्वेश्चन आता है, तो हम ये वाला काम करेंगे। देखो कैसे, हाँ भाई, तो area of segment, area of segment या माइनर सेगमेंट, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर कैसे होगा? देखो मेरे हाथ को देखना, ये ऐसे गया, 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 ठीक है। मतलब ये पूरा असल में बना क्या रहा है, ये सेक्टर नहीं बना रहा, तो बस area of sector, minor sector, minor sector minus area of triangle, area of triangle. भाई इस अगर मुझे सिर्फ ये वाला हिस्सा चाहिए, ये हिस्सा चाहिए, तो इस पूरे सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस कर दूं तो कोई दिक्कत है क्या? ये थीटा है, ट्रायंगल माइनस कर दूं कोई दिक्कत है नहीं, तो बस area of triangle O A B, area of triangle O A B, ठीक है। यानी लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस में त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हमें इस पूरे सेक्टर में से, इस पूरे सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस कर देना है, तो ये वाला एरिया आ जाएगा। सही बात है। तो एक तो तरीका हो गया ये, एक तरीका है फॉर्मूले वाला, एक तरीका है फॉर्मूले वाला, ठीक है। नाउ फॉर्मूले वाला तरीका, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट या एरिया, हाँ सेगमेंट, ठीक है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। क्या फॉर्मूला है? फॉर्मूला है पाई थीटा अपॉन में 360 minus sine theta by two cos theta by two और पूरे के बाहर आर स्क्वायर, पूरे के बाहर क्या है? आर स्क्वायर, ठीक है। तो बच्चों ये आपके पास फॉर्मूले हैं और इन्हीं फॉर्मूले से हमें सारे काम कर देने हैं, ठीक है। फटाफट नोट कर लो, फिर एक एक करके क्वेश्चन करवाऊंगा जल्दी।
चलो नोट कर लिया होगा। अब आगे देखो, अब एक एक करके हम सारे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। आज तो बिल्कुल हल्के हल्के क्वेश्चन करवाऊँगा, नेक्स्ट क्लास से थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चन कीजिएगा। चलो देखो क्वेश्चन नंबर 12.2 का फर्स्ट। एक मिनट बच्चों, चलो बच्चों अगला 12.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, बहुत प्यारा सा और नकली सा क्वेश्चन है, ठीक है। Find the area of sector of a circle with radius 6 centimetre if the angle of sector is 60 degree. देखो कह रहा भाई ये एक सेक्टर है मान लो, ठीक है, और कह रहा है जिसका एंगल है 60 डिग्री ओ ए बी, ठीक है, सी, और कह रहा है इसका रेडियस है 6 सेंटीमीटर ये है, तो कह रहा है बताओ इसका एरिया कितना है, ठीक है जी, okay. Area of sector, area of sector त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, तो बच्चों इसमें सब कुछ पहले से दिया हुआ है तो लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा थीटा बटा 360 पाई आर स्क्वायर। थीटा कितना है 60, पाई बाईस बटा सात, आर छह गुना छह, जीरो जीरो कटा, छह से छत्तीस कटेगा छह, छह से छह कटा, बाईस छह के एक सौ बत्तीस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोला है, find the area of quadrant of a circle whose circumference is 22 centimetre. अब देखो बच्चों, ये है सर्कल, सर्कल का क्वाड्रेंट का मतलब होता है कि जब डायामीटर से दो लाइनें एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर गिरती हुई जाए तो सर्कल को चार बराबर पार्ट्स में बांट देती है और 90-90 डिग्री का क्वाड्रेंट बनाती है। ठीक है, तो बस तो लिखेंगे यहां पे now the angle is subtended, subtended at quadrant is equal to 90 degree. ठीक है, चतुर्थांश द्वारा बनाया गया कोण 90 डिग्री है। कितना है भाई? 90 डिग्री है। Now the circumference, circumference of circle कितना दिया हुआ है? 22 सेंटीमीटर, यानी कि वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि कितनी दी है? 22 सेंटीमीटर। तो 2 पाई आर बराबर 22, दो गुने में 22 बटा सात गुने में आर, और ये 22, तो 22 से 22 कट गया, बचा 1, टू आर, सेवन यहाँ डिवाइड कर रहा है, यहाँ मल्टीप्लाई, टू यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई? सेवन बाय टू। आर की वैल्यू कितनी आ गई? Seven by two. Now ठीक है, अब इसने क्या बोला है? Find the area of quadrant. ठीक है जी, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट, चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो कितना भाई, कितना होता है भाई? थीटा अपॉन में 360 इंटू में पाई आर स्क्वायर। अब देखो थीटा वैसे वन बाय फोर होता है, तो देखो ना वन बाय फोर बना भी ऐसे ही है। पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, आर की वैल्यू सात बटा दो, सात बटा दो। देखो जीरो जीरो कटा nine, four, one by four ही होता है ना, सेवन से सेवन कट गया, टू से कटेगा इलेवन, तो सतहत्तर बटा फोर टू जा एट, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। ये है बच्चों आंसर सेकंड का। ठीक है, करो इसे।
चलो ये हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है the length of the minute hand of a clock. देखो भाई कह रहा है एक क्लॉक है आपके पास, नंबर दे दो बारह एक दो तीन चार पाँच छः सात नौ दस ग्यारह, ठीक है, और एक मिनट की सुई है, ये रही भाई मिनट का निडल है। अब कह रहा है तो बताओ अगर ये 14 सेंटीमीटर की है तो पाँच मिनट बाद, पाँच मिनट बाद, ठीक है, कितना एरिया कवर कर लेगी। तो पहले तो एंगल पता लगाना पड़ेगा इसका, ठीक है, एंगल पता लगाते हैं। चलो भाई, हाँ, total angle subtends by clock, घड़ी द्वारा बनाया गया कुल कोण 360 डिग्री, घड़ी द्वारा बनाया गया कुल कोण तो 360 डिग्री, ठीक है। Angle subtends in five minutes, पाँच मिनट में बनाया गया कोण तो 360 बाय एन होता है, तो 360 एन, एन कितने 12, भाई 12 है ना, 12 अखंड है, तो 30 डिग्री, तो यानी कि बच्चों पाँच मिनट में, पाँच मिनट में कितने 30 डिग्री का एंगल बना। Now the area in five minutes, पाँच मिनट में क्षेत्रफल, थीटा बटा 360 पाई आर स्क्वायर, थीटा कितना है 30, 360 पाई आर स्क्वायर, बाईस बटा सात आर स्क्वायर, चौदह गुना चौदह, जीरो जीरो, तीन से कट गया बारह, सात से कट गया दो, दो से कट गया छः, तीन कट गया सात, तो बाईस सत्ते एक सौ चौवन बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना आंसर, ठीक है। करो इसे बच्चों, चलो भाई अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ करा रहा हूं, फिर फिफ्थ सिक्स्थ आप लोग करके लाना, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स्थ, फोर्थ और करा देता हूं मैं, ठीक है भाई। चलो ये तो हो गया। फिफ्थ देख लो भाई, नहीं फोर्थ देख लो, फिर फिफ्थ सिक्स्थ आपको दे रहा हूं घर से करने के लिए, ठीक है। नहीं होगा तो फिर तो हम तो कराना ही है भाई हमें, ठीक। Fourth, a chord of a circle of radius 10 centimeter subtended right angle at the center, find the area of mi-, minor segment and major sector। ठीक है जी, ये रहा सर्कल, ये रेडियस है 10-10 की और इसके कॉर्ड पे मिल रहा के, ठीक है, 10 सेंटीमीटर की रेडियस है, ठीक है, और राइट एंगल पे सबटेंडेड कर रहा है, तो मतलब 90 डिग्री, सॉरी अच्छा, ठीक है, राइट एंगल पे सबटेंडेड कर रहा है। तो कह रहा है एक तो इसका एरिया निकालो माइनर सेगमेंट का, ठीक है, और एक निकालो मेजर सेक्टर का, इसका एरिया पूरे का। तो कैसे निकालेंगे भाई, देखो तो आपको अच्छे से पता है भाई, सब कुछ आपके पास दिया ही हुआ है। Radius of circle, radius of circle तो कितना है, 10 सेंटीमीटर, ठीक है, वृत्त की त्रिज्या, और नाम दे दो इसे ओ ए बी, ठीक है। नाउ अब क्या नहीं बोला उसने, area of major sector, area of major sector, ठीक है, सेकंड पॉइंट में बोला ना ये, ठीक है, दीर्घ, दीर्घ त्रिज्या खंड, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। तो बच्चों इसका फॉर्मूला बताया था मैंने आपको, 360 माइनस थीटा अपॉन 360 इंटू पाई आर स्क्वायर। तो 360 इंटू थीटा माइनस 90 बटा 360, और पाई की वैल्यू आपको लेनी है इसमें फोर्थ में 3.14 और आर है आपका टेन इंटू टेन, ये आ गया टू सेवेंटी, थ्री सिक्सटी। भाई टेन से शिफ्ट करूंगा एक पॉइंट शिफ्ट, टेन से मल्टीप्लाई करूंगा दूसरा पॉइंट सिर्फ, तीन सौ चौदह जीरो जीरो कट गया, नौ तिया नौ चौके, दो से काटेंगे दो, दो से काटेंगे एक सौ सत्तावन। हाँ भाई एक सौ सत्तावन तिया तो तीन से इक्कीस, एक रह गया दो, ठीक है, तीन बजे पंद्रह और दो सत्रह एक, तीन एक चार सौ इकहत्तर बटा दो, कैंसिल कर दो तो आ जाएगा दो तीन पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो आ गया सेकंड पार्ट का आंसर। अब निकालो फर्स्ट पार्ट का area of minor segment, minor segment, ठीक है, एरिया ऑफ क्या निकालना है हमें, माइनर सेगमेंट, लघु, लघु वृत्तखंड का, वृत्तखंड का क्षेत्रफल। हाँ जी, तो क्या है भाई, तो देखो मैंने बताया था ना इसका एरिया कैसे निकालते हैं, इस पूरे सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस करके, इस पूरे सेक्टर में से क्या माइनस करके, ट्रायंगल। तो area of sector minus area of triangle O A B, ठीक है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस में त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, तो थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस, हाँ भाई 90 डिग्री का ट्रायंगल है तो 90 डिग्री का ट्रायंगल क्या होता है, एरिया क्या होता है, one by two base, base क्या है ओ ए, और परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या है ओ बी, बस बात खत्म। थीटा क्या है 90 बटा तीन सौ साठ, पाई की वैल्यू 3.14, आर की वैल्यू 10 into ten minus one by two, O A भी टेन है, ओ बी भी टेन है, सही बात है। हाँ तो जीरो जीरो कटा नौ चौक छत्तीस, ठीक है, और ये आ गया तीन सौ चौदह बटा चार, क्योंकि टेन से शिफ्ट हो गया ना, और ये हंड्रेड बटा दो कट जाएगा, एक सौ सत्तावन बटा दो कट जाएगा पचास, तो वन फिफ्टी सेवन अपॉन में टू माइनस फिफ्टी कट जाएगा सेवन, और एक इसको दिया एट पॉइंट टू से कट गया ना, तो सेवन, सेवन और ये एट पॉइंट फाइव माइनस फिफ्टी, तो कितना आ जाएगा इसका twenty eight point five centimetre square, twenty eight point five centimetre square इतना आ जाएगा बच्चों, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ खत्म। फिफ्थ सिक्स्थ आपको करने के लिए दे रहा हूं, ठीक है, घर से इसको आप करके लेकर आएंगे सभी बच्चे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।